इसे जो टीम है जिसने एंकाउंटर किया वो टीम कैसे सेलेक्ट की बारा लोगों की क्योंकि यह बहुत ही मुश्किल टास्क एक तरह से था उपीएस्टेफ के लिए तो टीम का सेलेक्शन कैसे किया कि कौन से लोग इस ऑपरेशन में लगाए जाएंगे यह जो टीम्स है वो आपना डेजिग्नेटर्ट टास्क और टागेट को लगातार ट्रैक कर रही थी और जो जिन टीम्स ने फाइं़ी टागेट को ट्रैक किया वही उन्ही टीम्स ने इसको फाइंगले अंजाम दिया को इसमें कोई अलग से सेलेक्शन प्रोसरस नहीं है लेकिन STF में जितने भी करमचारी हम लेते हैं, वो सभी volunteers होते हैं और volunteers में भी हम यह देखते हैं कि उनकी छमता STF में काम करने की है की नहीं उन्होंने पहले crime के against काम किया है या नहीं, उनका aptitude क्या है, उनकी technical knowledge क्या है यह सब देखने के बाद ही हम STF में किसी को select करते हैं और यही कारण है कि STF UP जिसकी total sanctioned strength 800 से भी कम है की strength को हम कभी भी पूरा नहीं कर पाते हैं क्योंकि हमारा selection criteria जो है थोड़ा ज्यादा pick and choose वाला है किसी भी आदमी को की काविलियत को पूरा आपने के बाद ही से select करते हैं और इसलिए हमें teams को एक बार task देने के बाद बहुत जादा monitor करने के आवशक्ता नहीं पड़ती बहुत जादा directions की जरूत नहीं पड़ती देवाग अटो मोट जैसे यह जो पूरा operation था लोगों के मन में एक सवाल यह भी आता कि जो उमेश पाल जिससे उमेश पाल के हत्या की गई आसाद जो है वह बिलकुल साफ दिखाई दे रहे हैं कि वह सद है बाकि शूटर साफ दिखाई दे रहे हैं सरकार यहां पे बदल चुकी है 2017 से और लगातार कारवाई भी हो रही है यह तो एक समस्या है यह लेकिन दूसरी समस्या अतिक हमत के साथ यह थी कि अब कई लोग इनके गैंक द्वारा किये गए करस्तानियों पर सीधा सीधा कोर्ट में जाकर बयान दे रहे थे कोर्ट में आयाज विटनेस खड़े हो रहे थे और एक केस में तो अतिक हमत को सज अगर उसको इतनी आसानी से लोग अगर एविडेंस देने चले गए तो उसकी तो लगभग वजूत की लड़ाई हो गई थी और यही कारण था कि इतने डेस्परेट तरीके से इसकारे को अंजाम दिया गया दूसरा इसका एसका यह है कि मैं आपको याद दिलाना चाहूग क्रिष्णनानंद राय मर्डर केस का की उसमें आठ व्र्क्ति मारे गये थे उसमें ट्रृत्य आज़ते उनके दो गहन इसका अंधे जए उस घटेमेशी ञाना में हर बॉड़ी में लगभग सौ सो कार्थूस पंप किये गए थे यानि एक मेसेज देने कोशित की गई थी और उसका असर हुआ भी था उस घटना ने एक तरह से मुफ्तार अंसारी को यूपी के क्राइम वर्ल्ड का नंबर 1-10 बना दिया था जैसा हम पहले अमिताब बच्चन और भार भी उसकी कराइम का सहंशा है बना दिया था तो इस प्रकार की कोशिसें ये माफिया गैंग्स करते हैं इसका वजूद फिर से काइम हो जाए और उसका गाइंग जो है उसके खिलाब कोई दुबारा एविडेंस देने की कोट मेहमत ना करें जिसे इतना आतंग की उमेशपाल को इस तरह से जेल में रहते हुए मार दिया साजिश रची वहां से तो जैसे आपने जो टीम को लगाया इस काम में या बाकी भी जो आरोपी उनको पकरने में जो टीम लगी है किसी तरह का डर उनके मन में या उनकी कुछ आपको कांसिलिंग करनी परती है कि अब डरने की जरुवत नहीं है सब उनके पीछे है कि STF में ऐसे लोग चुनहीं नहीं जाते जो डर जाए एक तो वो पार्ट है जो आपने मौके पर देखा होगा जिस टीम ने फाइनली इस गैंग को गहर करके इस ग्रूप को गहर करके और उनके साथ मुटभेड किया इसके अलावा उससे कहीं बड़ी टीम बैक्ग्राउंड में टेक इंपोट्स पर हुमन इंपोट्स लगतार काम कर रही होती है वो नेपथे में रहते हैं और उनके रोल्स को हाइलाइट हम लोग न कर पाते हैं न किया जा सकता है बट उनका रोल भी इक्वली इंपॉर्ट होता है तो स्टीएफ एक टीम वर्क है यह एक परिवार की तरह पूरा और्गनाइजेशन है सभी लोग एक दूसरे के शुक्तित में सामिल होते हैं एक दूसरे की मदद करते हैं और इसी कारण से बड़ी वेल कोडिनेटेट टीम्स को रूप में भी फीड में काम करते हैं इसे हम देखने हैं कि बहुत तरह की ख़बरे असी आरे कि अतिक है मद जो है कोट में रोया और उसने कहा कि उसकी वज़े से बेटी की जान गई तो अब आपको लग रहा है कि उसने कितना बड़ा अपरात कर दिया वो खुद से मान रहा है कि अपरात किया हमेश पाल हत्या अब इस फोटेज को मैंने देखा नहीं है कि उसने कहा कि उसके वज़े से गई लेकिन अगर उसने ऐसा कहा है तो इट अपास और भी एविडेंसें हैं कि उसने एगटना कराई है और उसके दोनों भाई यह दोनों भाई अतिक और असरफ इसमें सिधे सिधे सामिक शामिल इसके कई एविडेंसे पुलीस के पास हैं और बाकी एविडेंसे पुलीस का सुडियल रिमांड में इंट्रोगेशन के दोरान भी प्रया ग्राज पुलीस और उनकी जो इन्वेस्टिगेशन टीम है वावस्टे करेगी अतिको यह जरूर लग रहा होगा कि इस घटना का पाकिस्तान से हतियार आ रहे थे तो यह किस तरह के इंपुट आपको मिलें जो अभी तक जितना इंवेस्टिगेशन हुआ है आपने देखा होगा इनके पास जो भी वेपन्स मिले हैं राइट वाटना हुई थी उसकी सिसी टीवे फुटेज में भी देखा होगा किनों ने प्रयाग राज पुलिस ने भी बड़े हतियार के जखीरे को बरामत किया था साथ में 80 लाग रुपे कैस भी बरामत हुए थे तो यह पूरा वेपन्स का जखीरा जो था यह सब फॉरंड मेड वेपन्स थे कल भी घटनास्तल से दो फॉरंड मेड वेपन्स जो बहुत ही सॉ और एजली छुप जाने वाला रिवॉल्वर है बहुत चोटे साइज का और वॉल्थर पी-88 पिस्टल है जो यॉर्पिन ओरेजिन की एक बड़ी सॉफिस्टिकेटड वेपन मानी जाती है और यॉरोप में लाइन्फोर्स्मेंट एजेंसी इस वेपन को इस प्रकार के और आउनैनस उन्ही है और यह सारे वेपन्स अक्रॉस आंप संगल कीया जाता है कि स्था अव्युक्तर सो छौटे ऑ्षान की बाऍचे माधियानसों लेकिन आब इसका पोटन्ट मीडियjuna हो गया है कि की एसे माल इमकारों के लिए बहुत हो भरा जी हाब तो ड्रोन्स इतने पोटेंट हैं, इतने सस्ते हैं, कि वो पिस्टल जैसी चीजों को उठाकर 15 किलोमेटर दूर एक खास पॉट पर गिरा सकते हैं और इसमें कोई खत्रा भी नहीं है, कोई लॉस का चांस भी नहीं है, ये ड्रोन दस से पंदरा फिट उची उड़ेंगे, और ये कहीं से रात में कोई डेटेक भी ने कर पाएगा, सिर्फ उतनी आवाज होगी जैसी पास एक मौस के गुजरने से होती है, तो इनने डेटेक कर पर इसे इसका इस्तिमान भर रहा है, इंडिया टीवी हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें, इंडिया टीवी न्यूस, गूगल प्ले स्टोर या एप स्टोर पर